So hey guys, welcome back to the channel. So previous video में हमने फेस को ड्रॉ करा था एंड उसे शेडिंग करा था और रियलिस्टिक टेक्सचर भी हमने क्रिएट करा था। तो आज की इस वीडियो में हम लोग hairs को ड्रॉ करेंगे एंड ये काफ़ी रियलिस्टिक होने वाली है, तो वीडियो कहीं भी स्किप ना करेगा गाइस। सो, यहाँ मैं hairs को ड्रॉ करने के लिए जनरल चारकोल पेंसिल यूज़ कर रहा हूँ। तो आपको अगर ये पेंसिल चाहिए तो इसकी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहाँ से आप इसे बाय कर सकते हो। सो गाइज, मैं आपको इस वीडियो में hairs को ड्रॉ करने की एकदम ईजी ट्रिक बताऊंगा जिसमें आप hairs को आसानी से ड्रॉ कर सकते हो। आप में से काफ़ी लोगों को लगता है कि hairs ड्रॉ करना काफ़ी मुश्किल है, लेकिन अगर मैं आपको जो पेंसिल सजेस्ट करता हूँ, अगर आप वही पेंसिल यूज़ करते हो एंड सेम पेपर यूज़ करते हो एंड मेरे ट्रिक्स को फॉलो करते हो तो आप उस ट्रिक से hairs को काफ़ी अच्छे से ड्रॉ कर सकते हो। तो जैसा कि आप मुझे देख रहे हो कि मैं hairs को ड्रॉ करने के लिए जनरल चारकोल पेंसिल का यूज़ कर रहा हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो गाइस कि मैं कैसा पेंसिल चला रहा हूँ। अगर आप एक छोटा पाँच साल के बच्चे को पेंसिल थमा दोगे तो वो भी ये ड्रॉ कर लेगा। तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल मैं आपको बताने वाला हूँ। एंड आपसे यही रिक्वेस्ट है कि वीडियो अच्छी लगे तभी लाइक करना और अच्छी ना लगे तो मत लाइक करना। सो, यहाँ पर आप देख सकते हो गाइस कि मैं कितना सिंपल तरीका से hairs को ड्रॉ कर रहा हूँ और ना ही मैंने पेंसिल को शार्प करा है, जैसा कि बहुत सारे आर्टिस्ट करते हैं कि पेंसिल को बहुत लंबा शार्प करके दिखा देना है, तो वो चीज़ मैंने नहीं करा है और मैंने नॉर्मल शार्पनर यूज़ किया है थोड़ा सा शार्प करने के लिए। एंड मैं ये इतना इजी तरीके से ड्रॉ करके आपको दिखा रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे beginners मेरे को फॉलो करते हैं, तो मैं चाहता हूँ कि मेरी बातें उनको समझ में आए और जिस वे में मैं ड्रॉ कर रहा हूँ तो उनको ये चीज़ समझ में आनी चाहिए एंड ड्राइंग हाइपर रियलिस्टिक भी हो एंड beginners को समझ में भी आ जाए। एंड गाइस, hairs को अगर आप ध्यान से देखोगे तो कुछ वाइट लाइंस आपको दिख रही होंगी, तो वो जो वाइट लाइंस है, वाइट स्ट्रोक्स है, तो वो मैंने आइडेंटिंग टूल यूज़ करके करा है। तो अगर आपके पास आइडेंटिंग टूल है तो आप यूज़ करके उसे क्रिएट कर सकते हो, या फिर अगर आपके पास एक एम्प्टी पेन है जिसकी लीड जिसकी इंक जो है वो ख़त्म हो चुकी है, तो वो पेन भी आप यूज़ करके वैसी लाइंस क्रिएट कर सकते हो। सो गाइज, आपने देखा कि हमने कितना इजी तरीके से hairs को ड्रॉ करा। तो अब हम लोग सॉफ्ट ब्रश के हेल्प से इसको ब्लेंड करेंगे। बस आपको hairs को ब्लेंड करते वक्त एक बात ध्यान में रखनी है कि जिस डायरेक्शन पर हेयर लाइंस जा रहे हैं तो उसी डायरेक्शन में आपको ब्लेंडिंग करनी है। तो ब्लेंडिंग यहाँ पे आप वैसे ही करें ध्यान से।
सो गाइज आपने देखा कि हमने कितनी इजी तरीके से hairs को ड्रॉ करा एंड फिर उसे ब्लेंड करा। तो अब हम लोग जीरो मोनो इरेजर की हेल्प से जो हाईलाइटेड hairs है तो वो दिखाने की ट्राई करेंगे। सो गाइज यहाँ पर आपको hairs में जो लाइंस दिख रहे हैं, वाइट लाइंस दिख रहे हैं, तो ये मैंने आइडेंटिंग टूल से करा था, तो जैसा कि मैंने आपको बताया। और अगर आपको नहीं पता है आइडेंटिंग टूल तो मैं उसकी भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहाँ से अगर आपके पास नहीं है तो आप बाय कर लेना। एंड जब भी आप hairs ड्रॉ करते हो ना तो वाइट लाइंस थोड़े बिखरे हुए दिखाने से थोड़ा hairs जो है वो ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है। जैसे कि मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ कि आपने बाल जो है वो बहुत अच्छे से कॉम करा है, बहुत अच्छे से वेल मेंटेन्ड है, तो कुछ जो एक्स्ट्रा लाइंस होते हैं, जो बिखरा हुआ बाल होता है, तो वो अगर डे लाइट में अगर आप देखोगे और फोटो क्लिक करोगे ना तो वहाँ पे आपको वो बाल हाईलाइटेड लगेंगी, मतलब वाइट लगेंगी। तो वो चीज़ जो है हम लोग दिखाते हैं स्केच में, तो वो बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है। तो जब भी आप hairs को ड्रॉ करते हो ना तो वो वाइट हाईलाइटेड hairs को ड्रॉ ज़रूर करें, क्योंकि उससे आपकी ड्राइंग जो है वो काफ़ी अट्रैक्टिव लगेगी।
सो गाइज, इस साइड की hairs कंप्लीट हो गई हमारी। तो आप कमेंट्स पे बताना कि कैसी लग रही है hairs. तो मेरे को काफ़ी ज़्यादा रियलिस्टिक लग रहा है और मैंने आपको दिखाया कि मैंने कितनी सिंपल तरीका से hairs को ड्रॉ करा है। सो अगर आप एक बिगिनर हो तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल हो जाता है। तो वीडियो को आगे भी बिना स्किप किए ज़रूर देखें। एंड अगर यहाँ तक की ड्राइंग आपको अच्छी लगी तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें। एंड गाइज, और एक बात बोलनी थी कि अगर आपने ये ड्राइंग बनाना स्टार्ट कर दिया है और अगर बना रहे हो आपकी वर्क प्रोग्रेस में है, तो आप अपनी प्रोग्रेस वर्क जो है मुझे दिखा सकते हो इंस्टाग्राम पर। तो इंस्टाग्राम में जब भी आप फ़ोटो को अपलोड करें तो मुझे टैग ज़रूर करें। हो सकता है मैं वहाँ कुछ गाइड कर दूँ आपको, या फिर मैं आपकी ड्राइंग को रिव्यू कर सकता हूँ अपने अपकमिंग वीडियोज़ में। तो यहाँ पर आप ड्राइंग में देख सकते हो गाइस, बहुत सारे beginners जो है यहाँ तक आकर छोड़ देते हैं। मतलब इस इतना जो वाइट हाईलाइटेड hairs दिख रहे हैं तो इतना ही दिखाकर छोड़ देते हैं वो। तो इतना दिखा के छोड़ना नहीं है। आ, हमें जो हाईलाइटेड hairs है बहुत कम दिखते हैं, तो इसे थोड़ा कम ऑप्टासिटी करना है। तो यहाँ पर हम हल्का पेंसिल को चलाएंगे, उसके बाद हल्का ब्रश चला देंगे। इसकी वजह से ये जो हाईलाइटेड hairs है वो थोड़ा कम दिखने लगेगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगेगा हमें। एंड ये चीज़ें गाइज आपके प्रैक्टिस से पॉसिबल है। अगर आप प्रैक्टिस नहीं करोगे और फर्स्ट टाइम ही चाहोगे कि ऐसा रिजल्ट हो तो वो पॉसिबल नहीं है। तो आपको प्रैक्टिस करनी होगी। एंड आपके कमेंट करने से भी कुछ नहीं होगा। आप कमेंट करते हो कि मैंने ट्राई किया भाई बट मेरे से नहीं हुआ, तो ऐसे कमेंट करने से नहीं होता है, आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी।
So guys, अब हमारी hairs जो है वो काफ़ी रियलिस्टिक लग रही है, जैसा कि आप देख सकते हो। तो हमारी जो hairs की ड्राइंग है वो ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुकी है। सो, अब जो छोटे छोटे डिटेलिंग रह गए हैं तो उन्हें मैं कंप्लीट कर देता हूँ, मतलब इसको फाइनल टचिंग भी बोल सकते हो आप, तो वो चीज़ मैं कर लेता हूँ। सो गाइज़, I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी है, और अगर आप चाहते हो कि मैं ऐसी वीडियोस और लेकर आऊँ तो आप मुझे सपोर्ट कर सकते हो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही गाइज़। इसकी बियर्ड्स की जो ट्यूटोरियल है वो बहुत जल्द चैनल पर आ जाएगी। तो मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट ट्यूटोरियल में। Thank you so much for watching.